है गाईज असलाम अलेकूं वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल कैसे हो आप लोग हम सब बहुत अच्छे हैं और उम्मीद करती हूं कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे और हम लोग अभी जा रहें बाहर और कहां जा रहें वहां पहुंचते हैं फिर आप लोगों से म रही है यहां पर तो सब लोग आए हैं और माशालला बहुत ही बेतरीन से अफ़तारी का इंतिजाम भी है तो बस पहले हम लोग अफ़तारी करेंगे नमाज वगएरा पढ़ेंगे और उसके बाद फिर मार्केट में चलेंगे तो आपको भी दिखाती हूं और माशालला यहां पर जितनी वी इफ़तारी दस्तरखान पर है सब कुछ मेरी बेटी ने खुद बनाया था और बहुत ही ज़्यादा बेतरीन और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी और बस अभी आजान का टाइम है तो बस इफ़तारी करेंगे हम लोग और विंडो से माशालला बहुत ही खुबसूरत मस्जिद दिखाई देती है और इसका मिनार बहुत ही प्यारा बहुत ही खुबसूरत लगता है और मस्जिद से नमाज की अजान की बहुत ही किलियर वोईस आती है तो बस मैंने record कर लिया और इस पर मैंने बहुत सारे rails भी डाला है आप लोगोंने देखा होगा माशालला बहुत खुबसूरत मस्जिद है और यहाँ पर से आवाज बगएरा एकदम साफ आती है तो मैंने सुचा कि आपको भी दिखाया जाए माशालला आप लोग भी बोलिए दुफ्तार के बाद हम लोगोंने चाय पिया थोड़ा सा आराम किया उसके बाद इशा की अजान हो गई थी तो हम लोगोंने नमास पढ़ लिया तरावी पढ़ लिया और अभी हम लोग नीचे उतरे हैं मार्केट में मुहमद अली रोड पर काफी रोनक है माशालला बहुत अच्छा लग रहा है बहुत ज़्यादा रैश है और बहुत ज़्यादा लाइटिंग भी है हम लोगों को थोड़ी बहुत शापिंग करना है और थोड़ी बहुत सा बत देखना है लाइट्स वगरा देखकर आजाएंगे तो चलिए देखते हैं यहापर बहुत ही खुबसूरत लग रहा है प्राफिक को चल्ने दो कोर्ने निकमाने लाएटि रपीं रुगहिगं रुगहिए लुगहिग तो मेत्रुगहिग रोगहिं जन्देत शेपरावि रांतति ओंदी 같은 अगाने कारपावाटिज् handc 훤 कियाठ भॉख भॉख आए कफ़्षटाए сторон किया भॉख करते हताँ किया भॉख मखना दो और अभी हम लोग तवक्कल पर आ गए हैं और यहां पर बहुत ही ज्यादा रश है बिल्कुल भी बैटने की जगा नहीं है तो बस अभी हम लोग दुसरी तरफ जाते हैं हाजी टिकप पर जाएंगे और वहां पर खाने का ओर्डर देंगे और यह तवक्कल का ओनर ताहिर शबीर है तो मैंने उसका भी रिकॉर्ड कर लिया था तो चलिए वहां चलते हैं और इतनी ज़्यादा वैश है कि बिल्कुल भी बैटने की जगा नहीं है और रात के दो बच्चु के हैं और आप देख सकते हैं कि अभी भी अल्मूस्ट पूरा फुल हुआ है जगा बिल्कुल भी नहीं है खाने का ओर्डर दिया है और खाना आने का वेट कर देए हम लोग और बच्चे भी परेशान हो गएं क्योंकि बहुत गरम भी है और बस अभी हम लोग खाना खाएंगे और फटाफट घर के लिए निकलेंगे क्यां खाफोट, क्या हुआ है क्या है क्या है क्यां क्या है झाल झाल खाना हम लोगों ने खा लिया है हमारी सहरी हो गई है माशालला और बस अभी हम लोग घर के लिए निकल गए है और घर जाकर तहजूत पॉड़ लेंगे और चाय वगर पिएंगे और उसके बाद फजूत पॉड़ कर सो जाएंगे आप लोगों को मेरा ये व्लोग बहुत पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए अला आफीज